जेश्ट मा के दूसरे मंगलवार को रेती चोग इस्थित काली बाडी मंदिर में भंडारे का आयोजन किया गया वहीं पूरे शहर में पड़ी संक्या में भंडारे का आयोजन किया गया भंडारे के आउजकों ने इस अवसर पर पूरी सबजी हलुआ भक्तों में बाटा लोगों में परसाद वितरित करने को लेकर भी गजब का उस्साह देखने को मिला भंडारा संचालकों में अधिक से अधिक भक्तों को परसाद देने की होड थी सबी लोगों ने परसाथ गरहन किया इस वसर पर गोरकपूर नीव से बात करते हुए काली बाड़ी मंदिर के महंत रभी दिर्दास ने कहा क्या जएके लिताड़ीग था को का करते हुए कि कंपÓ ने किया सम्म मैं अधय के हुए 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 हुए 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 हुएICO पूरہि में अधय करते हुए हुए हुएₑ पो आपको अपको और शीड़ीमा आपको रस जहाँ जाँ जैंड़ाँ जाया जाँ जहाँ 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 सबस्बस्बस्बस्बस्दों हर साल आज विशो साल से विशो साल से हन्मान जी के उपलक्ष में जेठ महने के उपलक्ष में हर मंगलवार को एक महना लगातार हर मंगलवार को भंडारा हन्मान जी की किरपा से चलता रहता है और हम लोग के साथ साथ यहां की जनता की बहुत उत्सा और सहियोग है जो कि हर जनता उत्साहित रहते हैं महले के सारे लोग उत्साहित रहते हैं कि बाबा हर मंगल बार को इस माह में असाध माह में भंडारा होता रहे और हन्मान जी की विशेश किरपा है कि जो भी लोग यहां मनो कामना मन में रखते हैं उसका मनो कामना पुर्ण होता है और सहिदेव हन्मान जी किरपा से यह भंडारा जो है आज 20 साल से चल रहा है और उस चलता रहेगा